36 गड़ कॉंग्रेस कमीटी ने आज सतह तर्वी वर्षगांत के उपलक्ष में प्रदेश भर में सन्विधान यात्रा निकाली। इस यात्रा में कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैज सहित सैकडु की संख्या में कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता शामिल हुए। अब इस यात्रा को लेकर सियासत भी गर्मा गई है। एक तरफ बिजेपी हर घर की रंगा आभियान चला रही है तो दूसरी तरफ कॉंग्रिस सन्विधान यात्रा निकाल रही है। चलना शुब हुँ हो जाएगा. आज 36 प्रदेश कॉंग्रेस कमिटी के आवान पर पूरी प्रदेश के चीला मुख्याल है नगर पंचायत नगर पाली का नगर निगम सभी वार्डों में और सभी बलाकों में सभीधान यात्रा निकाला गया है जिसके तार्तम्मे में आज मैं भी स्वयम राइपूर के हमारा सभीधान यात्रा में मैं भी सामिल वाओं जिस दिन कॉंग्रेस के लोग इस सभीधान का पालन करना इस सभीधान की रख्षा करना सुख जाएंगे इस दिन ये देश सभीधान के अलसार चलना सुरू हो जाएगा कॉंग्रेस के लोगों ने अगर भारत का विभाजन हुआ चाहे पाकिस्तान बना हो चाहे बंगलादेश बना हो चाहे कोको दीब बर्मा को दिया गया हो चाहे अकसाई चीन हमसे अलग हुआ हो चाहे हमारा लेह लद्दाक का हिस्सा पाकिस्तान के पास गया हो इसके लिए अगर कोई दोसी है तो कॉंग्रेस पार्टी दोसी है